मनसुख हिरेन मर्डर केस और एंटीलिया केस में एनआईए के द्वारा गिरफ्तार किए गए sachin vaze और साथ में ही अब param bir singh को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि sachin vaze और param bir singh के खिलाफ में कई एफआईआर दर्ज कराए गए हैं, कई एक्सटॉर्शन के केस जो है दर्ज कराए गए हैं, जिसमें जो है मुंबई पुलिस से लेकर कई बड़ी एजेंसी जो है छानबीन कर रही हैं। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में एक अपडेट आ रही है जिसमें बताया जा रहा है कि बिमल अग्रवाल जो कि एक बिजनेसमैन थे, इन्होंने भी एक एफआईआर जो है param bir singh के खिलाफ में दर्ज कराई है। परमबीर और sachin vaze दो के दोनों के खिलाफ में दर्ज कराई गई है। अब इनके द्वारा एक बड़ा खुलासा किया गया है जहां पर बताया गया है कि जब स-, param bir singh जो है मुंबई के प-, पुलिस कमिश्नर नहीं बने थे, उससे तीन महीने पहले ही जनवरी, जनवरी या फरवरी दो हज़ार बीस में sachin vaze जो है उससे मिलने आया था और sachin vaze ने उस टाइम उससे ये खुलासा किया था कि जो param bir singh हैं वो उसके बहुत ही ज़्यादा खास हैं और दो से तीन महीने बाद ही, मतलब कि जनवरी फरवरी के दो से तीन महीने बाद वो जो है मुंबई के पुलिस कमिश्नर बनने वाले हैं। मतलब कि उस टाइम लिस्ट भी जारी नहीं की गई थी, उससे पहले ही sachin vaze को इसके बारे में पता था कि मुंबई का जो पुलिस कमिश्नर है वो स-, अ, param bir singh बनने वाले हैं और जैसे ही param bir singh जो है मुंबई के पुलिस कमिश्नर बनेंगे उनका जो है फिर से बहाली कर दिया जाएगा। मतलब कि sachin vaze जब उस टाइम सस्पेंड थे तो sachin vaze को फिर से बहाल कर दिया जाएगा। यही नहीं, उनके द्वारा ये भी दावा किया गया था कि sachin vaze को मनी कलेक्ट करने के लिए param bir singh के द्वारा बहाल किया जाएगा। ये जो है दावा किया गया है बिमल अग्रवाल के द्वारा। बिमल अग्रवाल ने बताया है कि जिस टाइम param bir singh मुंबई के पुलिस कमिश्नर बने नहीं थे उससे पहले ही sachin vaze उनसे मिलने पहुंचा था और उसने ये खुलासा किया था कि दो से तीन महीने बाद मुंबई के पुलिस कमिश्नर जो है वो param bir singh बनेंगे और जैसे वो param bir singh police commissioner बर-, कमिश्नर बनेंगे वैसे ही इनको जो है फिर से बहाल कर दिया जाएगा और ये जो है अपना बिजनेस फिर से शुरू कर देंगे। यानी कि मनी जो कलेक्ट करने वाली बात थी, जो सौ करोड़ रुपए पर मंथ का जो कलेक्ट किया जाता था, उसको लेकर इनके द्वारा दावा किया जा रहा है कि sachin vaze ने वो बात पहले ही उनको बताई थी। यही नहीं, आपको बता दूं कि इसके अलावा दो से तीन महीने बाद, यानी कि जिस टाइम param bir singh मुंबई के पुलिस कमिश्नर बने उसके कुछ टाइम बाद ही sachin vaze को बहाल भी कर दिया गया और ये बात भी इनके द्वारा दावा किया गया कि ये बात पहले ही sachin vaze ने उनको बता दी थी। बाय the way आपको बता दूं कि ये जो अट्ठारह सौ पचानवे पेज की एक चार्जशीट सबमिट की गई है मुंबई क्राइम ब्रांच के द्वारा, उसमें ये सारी की सारी बातों का दावा किया गया है, वो भी बिमल अग्रवाल के द्वारा। मतलब कि मुंबई क्राइम ब्रांच की टीम ने जब बिमल अग्रवाल से पूछताछ किया था तो बिमल अग्रवाल ने ये सारे के सारे खुलासे जो है वो मुंबई क्राइम ब्रांच के सामने किए थे। इस पर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है कि आखिरकार sachin vaze को तीन महीने पहले ही कैसे पता चल गया था कि मुंबई का पुलिस कमिश्नर कौन बनने वाला है, और इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा सवाल उठ रहे हैं। देखते हैं आने वाले टाइम पे इस पर और क्या खुलासे होते हैं। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।